तुलसी जी का प्लांट और अक्सर आपने देखा होगा तुलसी जी के पोधे जमीन में लगे रहते हैं लेकिन मैंने इस पोधे को पानी में लगा रखा है तो रूट्स आप इसकी देख सकते हैं कितनी घनी हो रखी हैं तो एक्चुली हुआ ऐसा था कि ये जो प्लांट है ये मेरी दादी माने कुछ और पोधा मतलब अलग जैसे वीड टाइप का पोधा समझ के इसको उखाड के फेंक दिया था उनको ठीक से दिखा नहीं या वो पहचान नहीं पाई तो फिर बाद में मैंने देखा कि एक तो त तरीके से मतलब इसके जो स्टैंप्स वगरा बिलकुल मुर्जा गए थी पतियां बिलकुल मुर्जा गई थी और इसे करीड़ तो वापस से इस प्लांट को हेल्दी होने में करीब करीब एक वीड का टाइम लग गया था और अभी अब देख सकते हैं इसकी पतियां भी बि लगवग पूरे तरीके से मुर्जा चुका था अगर मैं इसे दो घंटे और ना लेकर आती तो यह फिर तब भी ठीक ना होता तो सबसे पहले मैंने इसको पाने में ही रखना बैटर समझा तो अभी आप इसमें रूट्स देख सकते हैं नई नई इसमें रूट्स भी आ रही ह और साथ ही साथ रूट्स भी इसकी काफी घंई हो चुकी है और अगर हम इसे जमीन में लगाते हैं तब भी यह पोधा लग जाएगा खुश्बू भी इसमें काफी प्यारी आती है ऐसा नहीं है कि पानी में लगा रखा है तो खुश्बू खतम हो गए ऐसा बिलगल भी नह है थोड़ा साफ तो थोड़ा इसे साफ करने की ज़रुत है बाकि बहुत अच्छे से चल रहा है और इसमें देखिए आप पानी जो है इसका कलर चेंज हो चुका है क्यांकि मुझे करीब वन वीक हो गया है इसका पानी बदले तो इसको मैं यहां तक भरके रखती हूं अब साथ जो पानी है इसका कलर भी चेंज हो गया है तो वापस से इसमें हम साफ पानी भरके रख देते हैं करीब मैं इसका चार से पांच भार पानी बहुत चेंज कर सकती हूं और यह देंखिए लमबी-लमबी पतियों वाला काफी प्यारा प्लांट है ये और अभी जो है इस से मुझे इतनी अटेश्मेंट हो गई है कि मेरा इसको जमीन में लगाने का मन ही नहीं करता और वैसे भी विंटर सीजन स्टार्ट हो रहा है देरे-देरे सरदी बढ़ने लगी है ठंड होने लगी है तो उस हिसाब से क्या है कि तुलसी जी का पोदा है ये ठंड के मोसम में न बचाया जाए उन पोदों को वो सारे के सारे खतम हो जाते हैं तो बाद में जो फरवरी का सीजन आता है तो वापस से इसके जो बीज है उनसे नए प्लांटा बना सकते हैं नई तुलसी के पोदे अपला के ग्रोगर सकते हैं तो थोड़ा फैवरेबल टाइम आ जाता है फर ओस से बचा कर रखूँगी अगर मैं इसको जमीन में लगा देती हूँ देन डेफिनेटली इसके उपर ओस आएगी या फिर सर्दियों में कई बार बारिश भी होती है कई बार ओले भी आ जाते हैं तो उससे क्या है कि जो प्लांट है इसको नुकसान होने की चांसिस होंगी ताकि मैं इसको आसाने से ठंट से भी बचा सकूँ और देखती हूँ यह मेरे प्लांट मेरला पानी में ही कब तक चलता है और मेरी उम्मीद है एक आशा है कि यह पोधा लंबे समय तक चले तो नेक्स टाइम जब इसका फैवरेबल टाइम आएगा नेक्स टियर या है पानी जो ठंडा रहता है तो मैं इसका डेली पानी चेंज कर दिया करूंगी जो पानी आता है ताजा पानी आता है तो उसमें क्या है कि ठंड कम रहती है कम ठंडा रहता हो पानी थोड़ा नरम होता है यानि गुन-गुना पानी होता है तो उसमें मैं इसको लगा के रख आपको जरूर बताना और यह ब्लांट कैसा लगा वीडियो कर पसंद आया हो तो लाइक करना और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना और प्लांटिंग वीडियो के लिए सब मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइ टेक ए स्टेए हैपी एंड हैली थेंक यू सो मच